Hello viewers, welcome back to my channel literature Sarthi. Viewers, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Literature Sarthi को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है Uttarakhand के प्रमुख आभूषण व परिधान। कि Uttarakhand के लोग किस तरह के आभूषण पहनते हैं, उन्हें क्या कहते हैं और उनके परिधान, उनके वस्त्र किस तरह के होते हैं। तो ये भी एक बहुत ही important point है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इससे भी कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर आएँगे, तो इसलिए इसको भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पारंपरिक परिधान, कुमाऊं में पुरुष परिधान, पुरुष क्या पहनते हैं कुमाऊं में? तो पुरुष लोग पहनते हैं धोती, पैजामा, सुराव, कोट, कुर्ता, भोटू, कमीज, मिर्जे, टोंक जिसको हम साफा कहते हैं, और टोपी। कुमाऊं में स्त्रियां क्या पहनती हैं? घाघरा, लहंगा, आंगड़ी, खानू, चोली, धोती, पिछौड़ा। पिछौड़ा इनके लिए जो कुमाऊं की स्त्रियां होती हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। ये अपने हर फेस्टिवल में, अपने हर रीति, जो भी इनके फेस्टिवल होते हैं या जो भी इनके त्यौहार होते हैं या जो भी इनकी कोई भी परंपरागत चीज़ें होती हैं उसमें ये पिछौड़ा ज़रूर पहनते हैं। कुमाऊं में बच्चों के परिधान, बच्चे क्या पहनते हैं, क्या कहते हैं हम उनको? झगुली, झगुलकोट और संतराद आदि, संतरात आदि चीज़ें हम उनको कहते हैं जो वहाँ के बच्चे पहनते हैं कुमाऊं। ये तो हो गए कुमाऊं के परिधान के बारे में। अब हम चलते हैं कि गढ़वाल में जो पुरुष परिधान, परिधान हैं वो क्या हैं। तो गढ़वाल के लोग क्या-क्या पहनते हैं? धोती, चूड़ीदार पैजामा, कुर्ता, मिर्जई, सफ़ेद टोपी, पगड़ी, बास्केट, गुलबंद आदि को पहनते हैं। और गढ़वाल में स्त्रियां जो पहनती हैं उनका परिधान है आंगड़ी, गाती, धोती और पिछौड़ा। ये सब गढ़वाल में भी औरतें पहनती हैं। स्त्री परिधान है ये। गढ़वाल में बच्चों के जो परिधान होते हैं वो मिलते जुलते ही होते हैं। जुगली, घाघरा, कोट, चूड़ीदार पैजामा, संतरात या संतराज आदि होते हैं। कान में जो पहनने वाले होते हैं, कान में पहनने वाले क्या क्या होते हैं? कान में एक तो मुरखली पहनी जाती है जिसे मुंदड़ा भी कहते हैं, है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है कि मुंदड़ा किसे कहते हैं, ये कहाँ का पारंपरिक आभूषण है? तो आप बोल सकते हो कि गढ़वाल का है ये, और मुंदड़ा कान में पहने जाने वाला है। बाली, बाली होती है उसको हम बल्ली कहते हैं गढ़वाल में। कुंडल, कर्णफूल या कर्णफूल, अगर कर्णफूल या कर्णफूल तो मीन्स that कि ये कानों में पहने जाने वाले आभूषण हैं। तुंग, तुग, तुगियल या भुजनी, गोरख। तो ये सारे चीज़ें कान में पहनने वाली बाली, बल्ली, कुंडल, कर्णफूल, कनफूल, बुजनी और गोरख, ये कान में पहने जाते हैं। सिर के प्रमुख आभूषण क्या क्या होते हैं, क्या क्या कहते हैं उनको जो सिर में पहने जाते हैं? शीश फूल, मांग टिका, बिंदी या बांदी, सुहाग बिंदी आदि, ये सिर पर पहने जाने वाले आभूषण। नाक में पहने जाने वाले प्रमुख आभूषण क्या होते हैं? जो नाक में पहनते हैं उनको हम क्या क्या कहते हैं? तो उत्तरांचल में उनको कहते हैं नथ या नथुली, नथ नथुली, बुलाक, फूली। नथ नाक के ऊपर होती है, जैसे आपने देखा होगा गढ़वाली औरतें बड़ी बड़ी सी पहनती हैं ना, बड़ी सुंदर सी प्यारी सी लगती हैं। और बुलाक जो होता है हमारे वो नाक के नीचे की तरफ पहना जाता है। फूली जो आप लौंग होती है उसको हम फूली कहते हैं गढ़वाल में। गोरख, बिट आदि ये जो है नाक में पहने जाने वाले आभूषण हैं। गले के प्रमुख आभूषण क्या है? तिलहरी, चंद्रहार, हंसुला। तिलहरी, चंद्रहार, हंसुला गले में पहने जाने वाले ये आभूषण है। गुलबंद, चरियो, छुपिया, पौचा, पंचमणि, सुतुआ, तो ये सारी चीज़ें, ये सारे जो आभूषण है तिलहरी, चंद्रहार, हंसुला, तिलहरी, चंद्रहार, हंसुला, गुलबंद, चरियो, छुपिया, पौछा, पंचमणि, सुतवा, ये सब जितने भी आभूषण है गले में पहने जाने वाले आभूषण हैं। और हाथ में पहने जाने वाले आभूषण धगुले, ये छोटे बच्चों को बहुत देते हैं, पौछी और गुंठी। जैसे यहाँ पर ये क्वेश्चन आ जाता है कि अंगूठी को क्या कहते हैं उत्तरांचल में, तो अंगूठी को क्या कहते हैं? गुंठी कहते हैं, है ना। धगुला, ठोआक, खोगले, सॉरी गोखले, ये सारी चीज़ें किसमें पहनी जाती हैं? ये हाथ में पहने जाने वाले आभूषण हैं। कमर में पहने जाने वाले आभूषण कौन से हैं? तगड़ी, कमर जोड़ी, अतरदान। तगड़ी, कमर जोड़ी, अतरदान। तगड़ी, कमर जोड़ी, अतरदान, ये कमर में पहने जाने वाले आभूषण हैं। पैरों में के जो आभूषण है वो कौन कौन से हैं? छिवरा, पौटा, लच्छा, पाजेब। छिवरा, पौटा, लच्छा, पाजेब। इमरती, बिछुआ, कड़वा सॉरी कंडवा और अमी त्रितार, पुलिया, ये सारे हम पाँव में पहनते हैं। उसके बाद कंधे के आभूषण कौन कौन से होते हैं? कंधे के आभूषण होता है हमारा स्यूण सांगल, स्यूण सांगल।
Uttarakhand के प्रचलित प्रमुख परंपरागत परिधान या वस्त्र या परिधान। तो अभी हम इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। आंगड़ी आंगड़ी क्या होता है? आंगड़ी महिलाओं द्वारा ब्लाउज की तरह, महिलाओं द्वारा ब्लाउज की तरह पहना जाने वाला एक ऊपरी वस्त्र होता है और ये सामान्यतः गर्म कपड़े का बना होता है जिसमें जेब भी लगी होती हैं। तो ये आंगड़ी होती है। उसके बाद कंछोप या कनकोट क्या होता है? कंछोप या कनकोट बच्चों या महिलाओं द्वारा सिर ढकने का सिरोवस्त्र होता है। सिर ढकने का क्या होता है? सिरोवस्त्र होता है और ये ऊन का बना होता है। और यह ठंड ठंड से क्या होता है? सिर और कान को बचाता है। तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? कंटोप कहते हैं। उसके बाद है कुर्त। एक तरह की ये कमीज़ होती है, कमीज़ को ही कुर्त कहा जाता है और पुरुषों द्वारा पहना जाने वाला ये वस्त्र एक ढीला सा वस्त्र होता है, ढीला और लंबा होता है, पजामे के साथ पहना जाता है, तो इसको कुर्त कहा जाता है। घाघर कमर में बांधे जाने वाला इस घेरेदार वस्त्र को महिलाएँ पहनती है, घाघर, तो इसलिए इसको महिलाएँ पहनती हैं। और सामान्य ग्रामीण परिवेश, जो ग्रामीण आंचल होते हैं वहाँ पर वस्त्र पूर्ण रूप से सात या नौ पल्ले का होता है। ग्रामीण परिवेश में सात या नौ पल्ले का होता है। तो इस तरह से भी कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है कि घाघर में कितने पल्ले होते हैं ग्रामीण परिवेश में, तो आप इसमें कह सकते हैं कि उसमें सात या नौ पल्ले होते हैं। घाघरे के किनारे पर रंगीन गोटी लगाई जाती है, गोट भी लगाया जाता है उसमें। झगुली, झुगुली क्या होती है? झुगुली ये छोटी बालिकाओं मीन्स that दस वर्ष से बारह वर्ष तक की उम्र की परंपरागत पोशाक होती है छोटी लड़कियों की, और इसे मैक्सी का लघु रूप ही कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन बन सकता है आपका कि झुगली किसका लघु रूप होता है, तो झुगली मैक्सी का ही लघु रूप होता है। मैक्सी पहनने में सुविधाजनक होने के कारण इसको बच्चों को पहनाया जाता है। सुविधाजनक मीन्स एक ढीला ढाला सा होता है और इसको बच्चे फटाफट पहन लेते हैं। उसके बाद टोपी, सूती वस्त्र या कपड़ों से निर्मित टोपी को पुरुष व बच्चे पुरुष व बच्चे आम सामान्य तौर पर पहनते हैं। और ये दो प्रकार की टोपियाँ अथवा गोल टोपी और गांधी टोपी का चलन है। या तो गोल टोपी पहनते हैं या गांधी टोपी। सफ़ेद, काली कौन कौन से रंग की होती हैं? सफ़ेद होती है, काली होती है, स्लेटी रंग की ये टोपियाँ ज़्यादातर पहनी जाती हैं। धोती, धोती महिलाओं की परंपरागत, धोती महिलाओं की परंपरा, महिलाओं की परंपरागत पोशाक है जो मार्किन और सूती कपड़े की होती थी। और इसे, इसमें पहले छींटदार जो धोती होती थी, कैसे होती थी? छींटदार, छींटदार और डिजाइन की रहती थी। अब केवल सूती धोती ही चलन में है। परंपरागत जो धोतियाँ थी, नायलॉन, जॉर्जेट अन्य तरह की साड़ियों ने इस, इनका स्थान ले लिया। उनकी परंपरागत धोतियों मीन्स दैट कि जो आपके मार्कन की धोतियाँ थी, उनका स्थान अब इन धोतियों ने ले लिया है, नायलॉन, जॉर्जेट और सूती धोतियों ने ले लिया है। पहले पुरुष लोग भी सूती धोती धारण करते थे, सामान्य तौर पर जजमानी वृत्ति के लोग ये धोती, सफ़ेद धोती पहनते थे। सुराव, सॉरी, सुरयाव, यह पैजामे ही होता है और परंपरागत सुरियाव आज के पजामे से अधिक चौड़ा रहता था। जो आज का पजामा पहनते हैं लोग, उससे अधिक चौड़ा रहता था ये। गरम सूती, गरम और सूती दोनों ही तरह के कपड़ों से बनाया जाता था और तीन चार दशक पूर्व तक लंबे धारीदार पट्टी वाले सुरियाव चलन में बहुत ज़्यादा थे। लंबी धारियाँ उन पर बनी होती थी, वो बहुत ज़्यादा चलन में थे। चूड़ीदार पैजामा, पुराने समय में कुछ व्यक्ति विशेष चूड़ीदार पैजामा भी पहनते थे, जो आज कमोवेश चलन में दिखाई देता है। मीन्स आज लोग ज़्यादा नहीं पहनते इसे। यह पैजामा थोड़ा चुस्त कम मोहरी वाला होता था और इसमें चुन्नरदार होता था, तो इसलिए पहले लोग इसको बहुत पहनते थे, ले अब ये चलन में कम है। पंखी, पंखी तो आपने सुना ही होगा, अभी भी ये चलन में। क्रीम रंग की ऊनी कपड़े की बनी, क्रीम रंग की थी, ऊनी कपड़े के से बने इस वस्त्र को यात्रा आदि के दौरान जाड़ों में शरीर ढकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। पंखी आपने देखो बहुत सारे गांव के जो लोग होते हैं, क्रीम कलर की होती है और उसको ओढ़ते हैं वो, और स्थानीय बुनकर द्वारा यह तैयार किया जाता है, अपने आप ही वो लोग बनाते थे इसको। उसके बाद टोंक, इसे सामान्य पगड़ी भी कहते हैं। टोंक अभी शब्द आया था, आप सोच रहे थे कि टोंक होता क्या है, तो इसलिए जो टोंक है उसे पगड़ी भी कहते हैं। इसकी लंबाई दो मीटर से दस मीटर तक होती है। इस तरह से भी क्वेश्चन बन जाता है कि टोंक की लंबाई, टोंक किसे कहते हैं और उसकी लंबाई कितनी होती है, तो टोंक की लंबाई दो मीटर से लेके दस मीटर तक होती है और इसका रंग कैसा होता है, सफ़ेद होता है। नेक्स्ट है फतुई। फतुई क्या होता है? इसे यहाँ जॉकेट, जाकेट, वास्कट के नाम से भी जाना जाता है। तो फतुई को किस नाम से जाना जाता है? फतुई, फतुई को जैकेट या वास्केट के नाम से भी जाना जाता है। बिना आस्तीन, आस्तीन नहीं होती इसमें, और बंद गले का डिजाइन वाले इस परिधान को, बंद गले का होता है, आस्तीन नहीं होती है इसमें, कुर्ते या स्वेटर के ऊपर पहना जाता है। और फतुई, फतुई जो होती है गर्म सूती दोनों ही वस्त्र से, दोनों ही कपड़ों से बनाई जाती है। कुमाऊं गढ़वाल में इसे पुरुष, कुमाऊं गढ़वाल के पुरुष और जबकि जौनसार व रवई इलाके इलाके के में दोनों समान रूप से पहने जाते हैं। जौनसार में पहने जाते हैं, कुमाऊं क्षेत्र में ये पहना जाता है और पुरुषों के द्वारा पहना जाता है। फतई जो होती है और ये वहाँ पर बहुत इम्पोर्टेंट होती है वहाँ के पुरुषों के लिए। उसके रगवाली या पिछौड़ा, रगवाली पिछौड़ा, मैंने बोला था कि पिछौड़ा जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है कुमाऊं की महिलाओं के लिए। तो कुमाऊं अंचल में शादी ब्याह, यज्ञोपवीत या नामकरण और अन्य मांगलिक कार्यों में महिलाएं इस धोती अथवा साड़ी लहंगे के ऊपर पहनती हैं। जो ये पिछौड़ा होता है इसको लहंगे के ऊपर पहना जाता है या धोती साड़ी जो भी वो पहनते हैं उसके ऊपर पहना जाता है। जब भी उनके यहाँ इम्पोर्टेंट जो भी काम होता है, सामान्य सूती या चिकन के कपड़े को पीले रंग में रंग कर इसके ऊपर मैरून लाल रंग या गुलाबी रंग में गोल बूटे बनाए जाते हैं। पीले रंग में फिर उसमें लाल या महरून रंग के क्या बनाए जाते हैं, सूती या चिकन का ये कपड़ा होता है, सूती चिकन का कपड़ा होता है। पीले रंग के ऊपर महरून लाल गुलाबी आदि रंग के गोल बूटे बनाए जाते हैं। और इसके साथ ही इसमें विभिन्न प्रकार की अल्पनाएं, प्रतीक चिन्ह उकेरा जाता है। किसके ऊपर? रंग वाली पिछौड़ा के ऊपर। पहले इन्हें घर में ही बनाया जाता था, परंतु आज ये बाजार में मिलने लगे हैं। तो इस परिधान के, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट परिधान है कुमाऊं अंचल का, तो इसके बारे में भी आपका क्वेश्चन आ सकता है, तो इसको भी ध्यान में रखिए आप। आई होप व्यूअर्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल Literature Sarthi को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।